नमस्कार दोस्तों, आपका Dhanvantari Kripa Health Center में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, ये वीडियो जो है आप सभी के लिए बहुत ख़ास है। ये वीडियो sugar के ऊपर है और मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये वीडियो मैं इसलिए डाल रहा हूँ, इसका पीछे कारण है क्योंकि आज मुझे एक लड़की का फ़ोन आया और एक बुज़ुर्ग जिनकी उम्र जो है वो सत्तर साल के करीब है, तो सत्तर साल उम्र में वो इनका इतना बुरा हाल हो गया है कि वो लकड़ी की तरह सूख गए हैं। अब इसके पीछे कारण क्या हुआ? कारण ये हुआ कि हर कोई व्यक्ति जो मेथी दाना, करेला बीज, ये वो जो गर्म तासीर की चीज़ें हैं उनको अत्यधिक मात्रा में या रोज़ लेना शुरू कर देते हैं और बाद में क्या होता है कि ये बातज sugar में कन्वर्ट हो जाती है। <clears throat> बातज sugar जो है इसकी पहचान इसमें पेशाब में वीर्य आना शुरू हो जाता है। तो इसी के ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और किसी को <clears throat> किसी भी प्रकार की sugar है दोस्तों, ये सब के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा करेगी। ये जो करेगा ये मैं नुस्खा आज की वीडियो में डालूँगा। और गर्मियों में तो विशेषकर इसे आप यानी कि सितंबर अक्टूबर महीने तक तो इसे आप कर लें। सर्दियों में चाहे आप इसका प्रयोग ना करें, लेकिन गर्मियों के महीने में ये नुस्खा जो है आपके लिए बहुत लाभदायक है और आप इसे ज़रूर इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको जो जितना भी sugar लेवल बढ़ा है उसमें आपको ये फ़ायदा ही करेगा। और <clears throat> एक जो ख़ास चीज़ है वो मैं इस वीडियो के माध्यम से बता देना चाहता हूँ कि हम सभी लोग जितने भी sugar के ऊपर नुस्खे या वीडियोस देखते हैं, अगर उसके ऊपर टाइटल जो है छोटा सा हो, चटकीला सा हो या कोई छोटी सी चीज़ से बात कह दी हो कि इससे जो है sugar ठीक हो जाती है, तो उसको आप ज़्यादा लोग देखना पसंद करते हैं। और जितनी गहराई वाली वीडियोज़ होती हैं जिनके अंदर एक तथ्य बताया होता है, उनको आप लोग नहीं देखते हैं, क्योंकि जब तक आप अपने आप को नहीं समझेंगे तब तक sugar जो है वो नहीं जाएगी। इसका कारण ये है कि हमारा जो खान पान का तरीका है, कहाँ से sugar आ, मतलब कैसे बढ़ती है, क्यों बढ़ती है, ये बहुत सारे कारण होते हैं हमारे शरीर के अंदर। पर चलो वीडियो मैं लंबा नहीं खींचूंगा। तो सबसे पहले मैं आप सभी माता बहनों भाइयों से निवेदन करूंगा कि कृपया आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। <clears throat> अब इसमें सबसे मुख्य बात आती है कि आपने जो भी, चाहे बच्चा है, बूढ़ा है, यंग है, किसी भी प्रकार की आपको शुगर है, आप बाज़ार से अच्छे किस्म के जौ ले आएँ। जौ लेकर के आपने उन जौ को, जैसे गेहूं का दलिया होता है <clears throat> तो उतना आपने उसको मोटा मोटा कूटना है। अगर आपको जौ का दलिया भी मिल जाता है तब तो बहुत बढ़िया बात है, अगर नहीं मिलता है तो आप उसको घर में भी कूट सकते हैं, या जैसे आपकी आपके पास सुविधा हो वैसे आप कर सकते हैं। तो एक यंग आदमी के अनुसार जितनी आपकी मुट्ठी है, जितनी आपकी मुट्ठी में वो दलिया आता है, <clears throat> उतना सा आप एक गिलास में रात को पानी में भिगो रहे हैं, उसको डाल दें। अब जब ये मतलब सुबह हो जाएगी तो दलिया जो है, जो जौ का दलिया होगा वो वो नीचे बैठ जाएगा। अब आप क्या करेंगे, ऊपर से आप <clears throat> जो दलिया है ऊपर ऊपर से आप उस पानी को निथार लेंगे, नीचे दलिया रह जाएगा। अब इसके बाद क्या करेंगे आप, किसी छन्ने से या कपड़े से आप फिर उस पानी को छान लेंगे, क्योंकि जो उसका बाहरी छिलका होता है कई बार वो पानी के ऊपर आ जाएगा, तो उस स्थिति में आप इसको छान करके आप इसे सुबह खाली पेट इस्तेमाल कर लीजिए। इसके आपको दो फायदे होंगे। मैं मेथी और करेला बीज का कंपैरिजन कर रहा हूँ। इससे आपको ये फ़ायदा होगा कि एक तो आपको पित्त में गर्मी नहीं बढ़ेगी। मेथी दाना जो है वातनाशक है और पित्त में वृद्धि करता है, गर्म होता है। करेले का भी वही हिसाब है। लेकिन ये जो हमारा जौ है ये ठंडा होता है, तासीर में ठंडा होता है। एक तो गर्मी नहीं करेगा आपको, और दूसरा इससे आपको थोड़ी बहुत कब्ज़ होगी, उसमें भी आपको निजात मिलेगी। दोस्तों एक और चीज़ मैं आपको, अगर आप सुनना ही चाहते हैं यहाँ तक तो इस वीडियो का मैंने आपको बता दिया, लेकिन अगर आप थोड़ी सी मेरी और बात सुन लें तो बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों मैंने एक प्रैक्टिकल किया है कि, और ये चुंबकीय चिकित्सा में भी चीज़ आती है ये, क्या मान लिया किसी का शुगर ढाई सौ है तो ढाई सौ से आप उसको ढाई सौ के ऊपर बिना दवाई से कैसे लाओगे? ये मेरा अपना प्रैक्टिकल है।
इसमें क्या चीज़ होती है कि आप क्या करेंगे, कर सकते हैं कोई भी, पहले शुगर का मेजरमेंट करिए और ठीक 10-15 मिनट के बाद आप दोबारा मेजरमेंट करिए। अगर किसी की 250 है तो 200 से ऊपर, 200 के ऊपर आ जाएगी। करना आपको कुछ नहीं है, दो कपड़े यानी कि दो गौज ले लेने हैं सूती कपड़े के, एक को आपने चिल्ड पानी के ऊपर, चिल्ड पानी में भिगोना है और दूसरे कपड़े को आपने गर्म पानी में भिगोना है। अब उनको थोड़ा सा आप निचोड़ लीजिए। निचोड़ने के उपरांत जो हमारा नाभि स्थान है उसके ऊपर लगाइए और उसके नाभि के ऊपर और नाभि के चारों तरफ भी उसको जैसे घुमाते रहिए। क्षमा करना, ये जो बाहर से थोड़ा लाइट आ रही है, थोड़ा हवा तेज़ चल रही है बाहर से, तो पर्दा उड़ रहा है, तो उसकी वजह से थोड़ा लाइट में दिक्कत आती है ये। तो अब आप क्या करेंगे कि जो गर्म कपड़ा है उसको आप नाभि के ऊपर लगाएं और थोड़ा-थोड़ा इसको चारों तरफ और नाभि के ऊपर घुमाते रहें, एक जगह स्टेबल नहीं रखना है आपने। और दूसरा जो है पेनक्रियाज के नीचे, राइट साइड के नीचे, पसली के नीचे आपने ठंडा कपड़ा लगाना है। दोस्तों, चुंबकीय चिकित्सा में क्या होता है कि जो साउथ पोल, जो गर्म पोल होता है वो नाभि के ऊपर लगाया जाता है, जो नॉर्थ पोल है उसकी जो ठंडक, ठंडा वाला पोर्शन है या दिशा भाग है उसका, तो वो पेनक्रियाज के ऊपर लगाया जाता है। और एक चीज़ बता देना चाहता हूँ कि ये जो हमारी पसली होती है राइट साइड के अंदर नीचे, यहाँ मोटे वाला सिरा जो है ये पेनक्रियाज वाला सिरा होता है, इंसुलिन हार्मोन सिक्रीट करता है। तो यहाँ आप ठंडे कपड़े का वहाँ पे धीरे धीरे, जैसे मैंने आपको बताया कि वहाँ पे गीले कपड़े से, चिल्ड पानी से वहाँ मसाज करिए और देखिए पंद्रह मिनट में आपको असर मिलेगा। ठीक पंद्रह मिनट पहले आप चेक करवा ली, चेक कर लीजिए, पंद्रह बीस मिनट के बाद, यानी कि ये जो प्रयोग करना है आपने दो से तीन मिनट तक करना है, इससे ऊपर नहीं करना है, ये भी मैं बता देता हूँ। लेकिन फिर उसके बाद आ, अगर आप पंद्रह बीस मिनट के बाद आप शुगर चेक करेंगे तो आपकी शुगर जो है वो घट के आएगी। इसका सीधा सा संबंध ये है कि हमारा जो नाभि स्थान है, ये नाभि जो है ठंडक में सिकुड़ती है। यदि यदि हम कोई ठंडा कपड़ा या ठंडी चीज़ यहाँ पे लगा देते हैं तो क्या होता है, ये सिकुड़ जाती है। सर्दियों में भी वैसा ही होता है, सर्दियों में सिकुड़ जाती है और इसके ऊपर गर्म पानी या गर्म कपड़ा का हम थोड़ा सा ये करते हैं तो फैल जाती है। और पेनक्रियाज का इसको ठंडक चाहिए।
नाभि वाले स्थान को गर्माइश चाहिए और इसको थोड़ा ठंडक चाहिए। तो इस आधार पर भी ये मैंने वीडियो डाला है। अगर आप डेली अगर कर सकते हैं तो बिल्कुल आपको अच्छा रहेगा। और जिस प्रकार हम लोगों को, एक चीज़ और होती है, बहुत सारे लोग कहते हैं कि आपके पास बहुत सारे टिप्स हैं, आप बताते रहते हैं कुछ ना कुछ, लेकिन इसके पीछे एक आधार है। आधार क्या है कि ये जो मैं नुस्खे बताता रहता हूँ या स्टाइल बताता रहता हूँ, एक्सरसाइज डालता रहता हूँ, इसका बेसिक रीज़न ये है कि जैसे हम लोगों का ट्रीटमेंट करते हैं, उनको दवाई देते हैं, जैसे चाहे कोई पित्त शुगर वाला है चाहे वात शुगर वाला है, तो उसमें क्या होता है, उसमें ये मददगार जो मैं टिप्स बताता हूँ ये मददगार साबित होते हैं। अभी आपको मैं बहुत सारे इस तरह की वीडियो बना के दूंगा और डालता रहूँगा। तो ये सारी चीज़ें मददगार है और ताकि आपके जिस्म के ऊपर भी कोई नुकसान ना हो। तो दोस्तों ये सिंपल से तरीके हैं। और ये जो जौ का मैंने आपको बताया, ये खाली पेट आपने सुबह ही इस पानी को पी लेना है छान करके। और अगर आप इसको भी, ये जो मैंने दूसरा गर्म कपड़े वाला बताया और ठंडे वाला, आप इसका भी प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करूंगा कि आप मेरा ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल में भी हमारा सहयोग करेंगे, इसको सब्सक्राइब करेंगे। हमारा वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।